नमस्कार सभी को और आपका स्वागत है हमारे चैनल EFTI Wealth के अंदर में। और आज हम जो बात करने वाले हैं वो बात करें Indian renewable energy development agency IREDA short में इसको बोलते हैं। तो इसका थोड़े दिन पहले आईपीओ आया था, जिसके बाद में इसने काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दिखाई। तो अब फ्यूचर में ये क्या कर सकता है और क्यों इतना भाग रहा है और किस हिसाब से हम लेवल्स को लेकर चल सकते हैं, उसकी हम थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। अब यहाँ पे अगर हम ये, ये वन डे का अगर कैंडल खोलते हैं तो बहुत छोटा पैटर्न बनता है, तो हमें कुछ समझ में नहीं आएगा। सो यहाँ पे वन आवर कैंडल का हिसाब से पैटर्न यहाँ पे खोला, मतलब चार्ट खोला हुआ है, उसके हिसाब से अगर हम लोग देखते हैं तो यहाँ पे डेफिनेटली ये मतलब नीचे की साइड में इसने मुंह कर रखा था। अभी रिसेंटली थोड़ा सा बढ़ने की तरफ में चलना स्टार्ट हुआ है। अब यहाँ पे ऊपर की तरफ में अब जो इसने लोवेस्ट लो बनाया है अब तक, वो भी एक इस जो ये वाला जो गैप अप है, इस गैप अप को फुलफिल करने से पहले ही ऊपर जा रहा है, जो कि एक नेगेटिव सिग्नल होता है। अगर गैप अप को फुलफिल कर देता है उसके बाद में ऊपर जाता है तो एक पॉजिटिव सिग्नल होता है। तो यहाँ पर थोड़ा सा रिस्क है अभी खरीदने के अंदर में। अगर कई बार क्या होता है कि गैप अप को छोड़ भी देता है, बहुत ऊपर जाने के बाद में वापस गिरता है, तब गैप अप को फुलफिल करने आता है, तो भी और ऊपर की तरफ में जा सकता है। तो दोनों ही कंडीशन चीज़ें बनती हैं। थोड़ा स्ट्रॉन्ग हो जाता है अगर यहाँ पर आके फिर ऊपर जाना स्टार्ट करता तो। अब ये जो वन आवर का जो चार्ट पैटर्न के अकॉर्डिंग ये जो चल रहा है, तो टेक्निकली ये ऊपर की तरफ गया, ये लो बनाया, उसके बाद में ये हाई बनाया अच्छी खासी यहाँ पे वॉल्यूम के साथ में। उस अच्छे खासे वॉल्यूम को भी इसने ब्रेक कर दिया और सस्टेन करने की कोशिश कर रहा है ऊपर ही। तो अग, अब अगर टेक्निकली जो ये वाला जो लेवल है, जो कि लगभग कितना है one hundred seven point five five को अगर क्रॉस करके ऊपर की तरफ भागता है तो इससे उम्मीदें हैं कि ये और ऊपर की तरफ में जा सकता है। तो हम लोग जो है ये वाला जो है Stop loss लेके चल सकते हैं, जो कि 94 का Stop loss है। तो ये तो टेक्निकली बात हो गई। और अगर इसको इस वाले गैप को मतलब ये लगभग 84 के आसपास में जाके और इस टाइप का पैटर्न अगेन बनाता है तो ये थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग बाइंग भी बन सकती है इसके अंदर में। तो ये तो टेक्निकली बात हो गई। इसी के साथ में अगर हम फंडामेंटली भी अगर देखें या फिर कोई न्यूज़ को भी अगर देखें कि क्यों ये ऊपर जा रहा है, क्यों भाग रहा है, तो वो ये है कि ये रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ से, मतलब रिन्यूएबल एनर्जी सेगमेंट के अंदर में जो भी कंपनियां को आगे बढ़ना है, पैसों की ज़रूरत है कंपनी खोलने के लिए, या फिर बैटरीज़ के बारे में अगर कंपनी खोलनी है, बैटरीज जनरेट करनी है, तो लोन की ज़रूरत पड़ती है। तो वो लोन जो है सरकार अपनी तरफ से देती है अच्छे खासे लोवेस्ट इंटरेस्ट के ऊपर में। तो वही काम करने के लिए ये सरकारी कंपनी है इरेडा। तो ये रिन्यूएबल एनर्जी के सेक्टर की जो कंपनी है उनको लोन देने का काम करती है। सो इसका बेसिक काम क्या है, कहीं और से लोन लो सस्ते में और बाद में थोड़े से महंगे के अंदर में लोन आगे पास कर दो। तो ये अच्छा खासा लोन बांट रही है। और अभी रिसेंटली काफ़ी सारी कंपनियों ने अपना जो सेक्टर है, अपना जो कंपनी है, अपनी जो कंपनी के अंदर में जो वो बिजली यूज़ करते हैं उसको रिन्यूएबल रिसोर्सेज से ही आ, मतलब काम में लेने के लिए बोल रहे हैं। तो वो अच्छे खासे या तो विंड मिल्स के प्लांट्स लगाएंगे या सोलर प्लांट्स लगाएंगे, या फिर जो ऑलरेडी सोलर या फिर जो रिन्यूएबल रिसोर्सेज से जो कंपनियां, पावर कंपनियां इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर रही हैं उनसे वो एनर्जी लेने वाली हैं। तो यहाँ पर अडानी ने भी बोला है कि वो वन हंड्रेड बिलियन डॉलर्स जो है रिन्यूएबल एनर्जी को के अंदर में इन्वेस्ट करने वाला है, अपनी सारी कंपनीज के अंदर में रिन्यूएबल रिसोर्सेज जो बिजली क्रिएट जनरेट होगी उसी को काम में लेगा। तो वहाँ के अगर वन हंड्रेड बिलियन डॉलर्स अगर वो यूज़ करता है तो वो आठ लाख करोड़ रुपए होते हैं। तो जिसको अगर वो लेता है तो अच्छा खासा यहाँ पर इरेडा से ही वो लोन लेने की उम्मीद है, क्योंकि गवर्नमेंट और अडानी इनके थोड़े से जो ओपोजिशन है कांग्रेस है वो लिंक अच्छे बता रही है, तो अच्छा खासा यहाँ पर मुनाफा जो है इरेडा को मिल सकता है। तो इसी वजह से ये, ये पॉजिटिव न्यूज़ है, इनकी वजह से ये भाग रहा है। और इरेडा भी अच्छे खासे लोन्स बांट रहा है, अच्छे खासे मतलब छोटे इंटरेस्ट के ऊपर में लोन्स उठा के हायर इंटरेस्ट के ऊपर में बांट रहा है। सो ये पॉजिटिव न्यूज़ है और ये इस कंपनी के हिसाब से बहुत अच्छी न्यूज़ है। अब यहाँ पे अगर फंडामेंटली भी देखें तो कंपनी का जो पीस है वो 32 के आसपास में चल रहा है, जो कि ठीक ठाक लेवल के ऊपर में। आर ओ सी इतना कुछ खास है नहीं। और नेक्स्ट अगर हम लोग बात करते हैं तो ये गवर्नमेंट कंपनी है, जो कि मैक्सिमम जो शेयर होल्डिंग है वो गवर्नमेंट के पास में ही पड़ी हुई है आज के दिन 75% के आसपास में। एंड पब्लिक के पास में जो इसकी शेयर होल्डिंग है वो सिर्फ 12% के आसपास में ही पड़ी हुई है, जो कि काफ़ी पॉजिटिव नहीं, क्योंकि पब्लिक ही पब्लिक के पास में जब ज़्यादा शेयर होल्डिंग होती है तो ज़्यादा लिक्विडिटी मार्केट में रहती है और उठा पटक ज़्यादा होती है। तो यहाँ पे उठा पटक ज़्यादा की भी उम्मीदें बहुत कम है। इसी के साथ में अगर हम लोग बोरोइंग्स यहाँ पे देखते हैं तो बोरोइंग्स भी अच्छी खासी बढ़ रही है, ये जितनी बढ़ेगी उतनी अच्छी है इस कंपनी के लिए। इसी के साथ में इसके जो दूसरे कॉम्पिटिटर्स हैं, एक तो P F C power finance corporation, तो यहाँ पर अगर हम इंडिया इरेडा की बात करते हैं तो ये 32 के पी के ऊपर में चल रहा है और R O C eight point one seven है। पी एफ सी जो है, जो पावर कंपनियां होती हैं, जो भी पावर कंपनियां, चाहे वो थर्मल से बिजली जनरेट करती हैं, चाहे किसी भी जनरेट करती हैं, सिर्फ बिजली से रिलेटेड कंपनियां होनी चाहिए, उनको पैसा देने का काम करती है लोवेस्ट इंटरेस्ट रेट को। ये भी सरकारी कंपनी है, राइट। तो ये भी उन्हीं कंपनियों को लोन दे सकती है जो कि रिन्यूएबल, बाकी जो रिन्यूएबल रिसोर्सेज है वो इसी इरेडा से लेंगे लोन, बाकी पीएफसी से भी ले सकते हैं, ऑप्शन होता है उनके पास में। सो थोड़ा बहुत इंटरेस्ट का फर्क यहाँ पर रह सकता है, I am not denying that. अब यहाँ पे जो अगर देखा जाए तो ये सेवन के पी पे चल रहा है, मतलब ये बहुत अच्छी कमाई कर रहा है इरेडा के मुकाबले। और यहाँ पर इस, इसके जो आर ओ सी है वो भी ज़्यादा है इरेडा के मुकाबले, आर ओ ई भी जो है ट्वेंटी परसेंट है, इरेडा का फिफ्टीन परसेंट ही है। सो हर मामले में पीएफसी जो है अच्छा एक मतलब आज के दिन बैट बन सकता है फ्यूचर के हिसाब से। सो इसी स्टॉक को हम लोग जो हमारी जो दिवाली सॉरी जो जनवरी 24 की जो लिस्ट है उसके अंदर में पीएफसी को जनवरी 24 की लिस्ट में पीएफसी को इंक्लूड करने के बारे में सोच सकते हैं, सोच रहे हैं। सो पीएफसी इज़ ऑल्सो मतलब हम अपनी तरफ से एक लिस्ट बनाई है हमने कि जो हम हर महीने 10 से 15 स्टॉक्स को आपके सामने परोसेंगे, आपको अच्छा लगता है तो आप उनके अंदर में अपने हिसाब से डिसीजन ले सकते हैं अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बात करके। सो पीएफसी को हमने उसमें इंक्लूड किया है। So on the basis of this कि फ्यूचर के अंदर में इसका जो पी है अच्छे लेवल पे, आर ओ सी अच्छी कमा रही है और अच्छे वैल्यूएशन के ऊपर आज के दिन अवेलेबल है। सो फ्यूचर में जितनी भी सारी कंपनियां हैं, पीएसयू कंपनियां, सरकारी जितनी भी पीएसयू कंपनियां, वो सारी की सारी भाग रही हैं और उनका पी बहुत ऊपर चल रहा है आज के दिन भागने के बाद में। और इस ये अभी इतना भागी नहीं है पीएफसी, जिसका इसका पी अभी भी बहुत अच्छे खासे वैल्यूएशन पे अवेलेबल है, जबकि डिविडेंड यील्ड भी तीन परसेंट के आसपास में, जो कि अपना नॉर्मली हम बैंक में पैसा रखते हैं उतना तो ये डिविडेंड दे दे रही है। सो दिस इज गुड, मतलब good opportunity I think from my point of view. And एक मैं यहाँ पर डिस्क्लेमर भी देना चाहूँगा कि पीएफसी को ऑलरेडी मेरे डीमैट अकाउंट मैंने खरीद के रखा हुआ है। सो ये डिस्क्लेमर देना जरूरी होता है सभी रजिस्टर्ड लोगों को। And that's all from our side and see you tomorrow. आप साथ में ही आप हमारा Telegram Channel भी ज्वाइन कर सकते हैं बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए। That's all, see you tomorrow.